Friends, welcome to Student Pedia. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं St Xavier college Ranchi English syllabus को, और जो है हम साथ में जानेंगे एग्जामिनेशन पैटर्न को, कैसे स्टडी करनी है, कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं, प्रीवियस जो यहाँ पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन हुए हैं वो कैसे रहे हैं, सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर आप जो है एलिजिबल कब है, जब आपके पास 50% मार्क्स है एग्रीगेट में, तभी जाकर आप फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। उससे कम है तो आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप नहीं कर पाएंगे। अच्छी बात यह है कि आपका सिलेक्शन जो होता है वो होता है एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बेसिस पे। तो काफ़ी लोग बोलते हैं 90 आई है मेरी या 95 है, तो ऐसे में कुछ भी काम नहीं आने वाला मार्क्स, आपको अच्छा स्कोर करना होगा एंट्रेंस एग्जामिनेशन में। कंपटीशन सबसे ज़्यादा टफ होता है, इसलिए सबसे पहले रिकॉर्ड कर रहा हूँ इंग्लिश के। यहाँ पर जो है आपको बता दूँ बहुत लोग अप्लाई करते हैं, जितने स्ट्रीम के लोग हैं, आर्ट्स से, कॉमर्स से या यहाँ पर साइंस से, तीनों स्ट्रीम के लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे। बाहर से भी लोग यहाँ पर अप्लाई करते हैं, तो इंग्लिश में कंपटीशन ज़्यादा देखने को मिलता है ओवरऑल। यहाँ पर जो है अगर आप देखें एंट्रेंस एग्जामिनेशन में एग्जामिनेशन में पूछा क्या जाता है, तो आपके पास जो है देखा जाता है जनरल इंग्लिश लैंग्वेज की आपके पास नॉलेज है या नहीं, या बेसिक नॉलेज इंग्लिश लिटरेचर की है या नहीं। तो बेसिकली अगर देखा जाए तो इन दोनों से आपके पास क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, पर यहाँ पर पैटर्न जान लेना काफ़ी ज़रूरी है। एग्जामिनेशन पैटर्न जो होगा यहाँ पर वो 75 एम सी क्यू क्वेश्चन होता है और ऐसे होता है 30 मार्क्स का। तो यहाँ पर जो है आप लिखते कैसे हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा मैटर करने वाला है। अगर आपकी राइटिंग स्किल अच्छी नहीं तो आपको प्रैक्टिस करनी होगी, ऐसे वगैरह लिखिएगा आप, ताकि यहाँ पर इन्हांस कर सके अपनी स्किल को। 2 घंटे दिए जाते हैं, 2 घंटे में जो है आपको कितने क्वेश्चन, 70 एम सी क्यू क्वेश्चन देखने को मिलेगा और 30 मार्क्स का एक ऐसे लिखना होता है। अब यहाँ पर देखिए एंट्रेंस डेट नहीं आई है, एंट्रेंस टाइम नहीं बताया गया है और एंट्रेंस डे भी नहीं बताया गया है, जो कि बाद में होगा। मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर जुलाई में आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन होंगे। कितना टाइम है आपके पास, तो एक मंथ से ज़्यादा है आपके पास, आप जो है आसानी से तैयारी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कि जनरल इंग्लिश लैंग्वेज में क्या-क्या पूछा जाता है, तो यहाँ पर सिंपली आपको ग्रामर्स पूछ लिए जाएंगे। ग्रामर से रिलेटेड जितने क्वेश्चंस होते हैं, टेंस वगैरह जो भी आपको देखने को मिलेगा, या ग्रामेटिकल एरर वगैरह हो गया तो वो आपको यहाँ पर पू-, देखने को मिलेगा, जिसे आप आसानी से ग्रामर बुक पढ़कर सॉल्व कर सकते हैं। बेसिक नॉलेज में जो है आपको लिटरेचर की नॉलेज होनी चाहिए। लिटरेचर यानी यहाँ पर जो है लिटरेचर से क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं। जैसे यहाँ पर पूछ दिया जाएगा कि कौन सी जो है पोएम जो है किसी ने लिखी है, कौन से पोइट थे इसके, तो इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे काफ़ी डिटेल्स में। और यहाँ पर जो है मैं कहूँगा ग्रामर में अच्छे से ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर जितनी भी ग्रामर होंगे आपको अच्छे से कर लेना है। टेंस वर्ब्स जो होगा, चाहे यहाँ पर जो है आपको सिनोनिम्स एंटोनिम्स भी देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर जो है सबको आपको अच्छे से कर लेना है। और भी टॉपिक होंगे जो कि मैं अच्छे से आपको डिस्कस कर दूंगा, इसमें आपको चिंता नहीं करनी, पर जो है आपको कहीं ना कहीं इन्हांस करना है लैंग्वेज को। और जो है यहाँ पर एसे की बात करें तो एसे में जो है आपको देखने को मिलेगा कि आपको पेज दिया जाएगा, उसमें आपको एसे लिखना है। कितना 30 मार्क्स के लिए लिखे, दो पेज आप लिखते हैं, मोर देन इनफ है। और जो यहाँ पर वो साइड जो है उसकी बात कर रहा हूँ, यहाँ पर ऐसा नहीं कि फोर्थ पेज आप लिख रहे हैं। इसमें जो है क्वेश्चन अलग-अलग पूछे जा सकते हैं। लास्ट ईयर जो पूछा गया था वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पर पूछा गया था why why you why you want to choose literature literature as a your subject, तो इस पर ऐसे लिखना था। तो वेरियस रीजन्स आपके पास होने चाहिए पहले से कि आप क्या लिखेंगे उसमें, कैसे आप ब्यूटीफाई कर सकते हैं उसको और कैसे अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ये जो है बेसिकली जो था ये सिलेबस यहाँ पर आपको मैंने बता दिया, इसी में ही आपको जो है स्टडी करनी है। और देखिए यहाँ पर काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं कहाँ से पढ़ाई करें, तो देखिए वेरियस सोर्स है, आप जो है कहीं से भी पढ़ सकते हैं। पर अगर आप study material लेना चाहते हैं तो आपको बता दूं काफ़ी अच्छा पॉजिटिव रिव्यू है, study material काफ़ी अच्छे से काम करेगा और काफ़ी कम कॉस्ट में जो है कोलेब्रेशन इसलिए आपको मिल जा रही है। हंड्रेड रुपीज़ में जो है study material आपको मिल जाएगी। ऑनलाइन जो है आपको पेमेंट करना होता है, ऑनलाइन कीजिएगा, स्क्रीनशॉट आपको सेंड करना होगा व्हाट्सएप में ही, फिर जो है study material आ जाएगी जो कि यहाँ पर पीडीएफ फॉर्म में रहेगी। और यहाँ पर study material के साथ जो है आपको लिंक्स भी देखने को मिलेंगे वेरियस साइट्स के, जहाँ पर जो है आप प्रैक्टिस कर सकते हैं क्वेश्चंस वगैरह और स्टडी को अच्छे से आप जो है यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होगी, study material बिल्कुल ले सकते हैं, सेफ सोर्स है, वेरीफाइड सोर्स है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। अगर आप लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं। होप आपको समझ में आ गया हो। कुछ पूछना हो तो कमेंट करके पूछेगा, मैं कोशिश करूँगा अपडेट करने की। Thanks for watching, best of luck.